हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं एक अश्प्लेन करने वाला हूँ एक हॉलिवुड मूवी को जो की साल 2010 में रिलीस हुई थी जिसका नाम है ब्राउनियन मूवमेंट दोस्तो इस मूवी में एक डॉक्टर अपने पेसेंट के साथ ही गवागप करती है और उनके साथ संबंद बनाती है और अलग-अलग पेसेंट के साथ इंटिमेट होती है और ये काम करते हैं उसका हल्बैंड उसे पकड़ लेता है मूवी को स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कर दीजिए मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक चार्लोट नेम की लड़की को दिखाया जाता है जो कि एक फ्लैट को रेंड पर बाय कर रही होती है और उसके बाद वो अपने बेटे को लेने के लिए उसके स्कूल जाती है लेकिन स्कूल में बच्चे स्विम कर रहे होते हैं चार्लोट उसे देखकर घड चली जाती है वही नाइट में वो उसे स्टोरी और पोयम सुनाती है और वो सो जाता है दूसी तरफ मैक्स जो की चार्लोट का हजबेंड है उनके रिलेशनसिप काफी अच्छे होते हैं और वो इंटिमेट होने लगते हैं मैक्स चार्लोट से बहुत प्यार करता है वो अपनी फैमली के साथ रप्पी था लेकिन फिर हमें पता चलता है कि चार्लोट एक डॉक्टर है चार्लोट वहीं पेसेंड रूम में घूम रही होती है तब ही वो एक बाल वाले आदमे को देखती है फिर हमें उसी फ्लेट के सीन दिखाया जाता है जो चार्लोट ने रेंट पर लिया था दरसल चार्लोट ने वो रूम मज़े करने के लिए रेंट पर लिया था वो अलग अलग पेसेंड को उस रूम में लाती है और उनके साथ इंटिमेट होती है यहां तक कि चार्लोट ने बुड़ो को भी नहीं छोड अगले दिन इ Soo त तुम जल्दी आ गई हो अभी मेरा काम खतम नहीं हुआ है चाललोट मैक्स से कहती है मैं बिल्डिंग देखकर आती हूँ वो उस बिल्डिंग में घुमती है तभी उसे भाई आदमी दिखाई देता है जिसके साथ वो रूम में intimate होई थी उसे देखकर वो डर जाती है जैसे ही वो आदमी चाललोट के पास आता है वो बुरी तरह से चिलाने लगती है और उसको एक पंच मार देती है चारलोट उसे सोरी कहती है लेकिन वो फिर से उसे पंच मार देती है और वेवस हो जाती है फिर हमें होस्पिटल का सीन दिखाया जाता है जहां हमें पता चलता है कि मैक्स को चारलोट के बारे में सब पता चल गया है कि वो गयर मर्दों के साथ संबंद बनाती है इसी के चलते अब मैक्स चार्लोट पर टेस्ट नहीं करता और उनमें दूरिया भी हो जाती है चार्लोट एक डॉक्टर के पास जाती है जहां वो उसे पूरी बात बताती है अगले दिन चार्लोट और मैक्स दोनों पिसी की सेकल याद है बस मैंने उन्हा छूआ है एक बाल वाले आदमी को लंभी नाइक वाले आदमी को और एक बुड़े आदमी को तभी डौक्टर कहती एक तुमने जतुỉई को सालोट हैं वो सब एसा क्यों चालोट के लोड़ेकस क ενएन्हा दा है अगर मैंने ये बताया तो हाला तो और बिगड जाएंगी इसके बाद चार्लोट काफी सेड हो जाती है फिर हमें कोट का सीन दिखाया जाता है जहां चार्लोट को दोसी ठेराया जाता है कि वो एक डॉक्टर है और उसने अपने पेसेंट के साथ ऐसा किया लेकिन कोट को पता लगता है कि चार्लोट मेंटरी डिस्टरब्ड है वो उसका लाइसेंस भी रद कर देते हैं अब मैक्स और चार्लोट के रिलेशनशिप अच्छे नहीं होते हैं मैक्स चार्लोट से ज़्यादा बात नहीं करता है उसके बाद दो साल बाद इंडिया के सीन दिखाया जाता है जहां चालोट के टुइन बेबी हो जाते हैं चालोट मैक्स के कंटक्शन वाली जगा पर आती है जहां वो एक वर्कर से बात करती है लेकिन मैक्स को सक होता है कि चालोट फिर से गैर मर्दों के साथ सम्मंद बना र चारलोट उपड़ जाती है और वहाँ खुद को फेल करती है तभी मैक्स घर आ जाता है वो अपनी नौकरानी से पूछता है कि चारलोट डेली सुबह कहीं जाती है तो वो हाँ कहती है हाँ वो हर रोज घुमने जाती है उसी रात मैक्स और चारलोट इंटिमेट हो रहे होते ह मैक्स को बहुत गुस्सा आता है, वो उसे छोड़ कर बाहर चला जाता है, नेक्स डे चार्लोट फिर से उसी बिल्डिंग में जाती है, तो मैक्स उसका पीछा करता है, मैक्स चार्लोट का पीछा करते करते हैं, बिल्डिंग के छत पर चला जाता है, जहां वो देखता है कि च चारलोट के बीच सब ठीक हो गया था नेक डे वो दोनों घूमने के लिए जाते हैं जहां उन दोनों को खुश दिखाया जाता है और सब कुछ पहले जैसा हो जाता है यहीं मुवी का एंड हो जाता है दोस्तों अगर आपको हमारी मुवी का एक्स्प्लेइन पसंद आयो हो त